Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं एक overview वीडियो लेके आई हूँ काफ़ी दिनों के बाद। काफ़ी दिन से मैं वीडियो नहीं डाल रही हूँ तो मेरे जो क्लोजेस्ट फ्रेंड है वो परेशान हो रहे हैं कि मैंने वीडियो क्यों नहीं डाला है। तो फाइनली आज मैं एक overview लेके आई हूँ। जो भी प्लांट है मेरे विंटर के बचे हुए हैं और जैसी भी मेरे गार्डन की कंडीशन है सारी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे क्रिसेंथेमम देखिए फुल ब्लूमिंग पे थे मेरे, फुल ब्लूम कर चुके थे, लेकिन इनमें जब पानी नहीं डला कुछ दिन जब मैं घर पे नहीं थी तो उसके कारण फ्लावर जो है फेड हो गए कुछ और कुछ अभी अच्छे हैं। तो काफ़ी सारे फेड फ्लावर तो मैं इस तरह के हटा चुकी हूँ, अभी मैं कुछ दिन के बाद इन्हें भी हटा लूँगी। और यहाँ पे यूफोरबिया मिली में भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग एक के बाद एक आ रही है, इस पर मैंने वीडियो भी शेयर किया था। ये हमारे देसी कलांचू है और काफ़ी अच्छी इनमें ब्लूमिंग होती है, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक इनमें फ्लावर बने रहते हैं। लास्ट ईयर भी मैंने काफ़ी सारे ग्रो किए थे और ये वेरीगेटेड वाला मैंने इसी साल ऐड किया अपने गार्डन में और ये मल्टी पेटल्स वाला है, ये भी काफ़ी सुंदर लगता है। तो यहाँ पे मैंने पॉपी के जो सैपलिंग्स अभी दो तीन दिन पहले ही लगाए हैं और ये वाले क्रिसेंथेमम मेरे पूरी तरह से फेड हो गए, अब इन्हें मैं हटा लूँगी। और यहाँ पे है जेरेनियम, जेरेनियम में तीन फ्लावर काफ़ी अच्छे सुंदर बंच में खिले हुए हैं। इसके जो फ्लावर होते हैं छोटे छोटे से फ्लावर मिलके एक बड़ा सा बंच बनता है, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और ये कलर भी काफ़ी प्यारा लग रहा है मुझे, तो काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग आ रही है उसमें। ये कलांचू मैंने कल ही ये हैंगिंग पॉट्स में शिफ्ट किए दूसरे पॉट में से और कोलियस था। और ये जितने भी यहाँ पे प्लांट दिखा रही हूँ ये मेरे कुछ डॉग फ्लावर और गजानिया लास्ट ईयर के बच गए थे, उन्हीं को मैंने चला लिया है इस साल भी। तो इनमें फ्लावरिंग अच्छी आई हुई थी डॉग फ्लावर में, लेकिन इनके फ्लावर स्पेंड हो गए थे। ये गजानिया भी अब ख़त्म होने वाले हैं फ्लावर इनके, ये स्पेंड होने वाले हैं क्योंकि ये काफ़ी दिनों से खिले हुए हैं। प्लांट हेल्दी है, उनमें और भी फ्लावर आएंगे अभी, काफ़ी सारी कलियां भी बन रही हैं। ये देखिए इसमें कुछ पेस्ट जैसे भी लग रहा है, तो मैं स्प्रे भी कर दूंगी। तो जितने भी गजानिया के प्लांट थे ना, मैंने लास्ट ईयर थोड़ा लेट सीडलिंग करी थी तो मेरे जो प्लांट थे वो बच गए थे, बरसात में भी बच गए थे, तो मैंने उन्हीं प्लांट्स को फिर से रिपोर्ट करा था, तो ये मेरे चल गए हैं। यहाँ कलांचू भी मैंने छोटी छोटी कटिंग लगाई हुई थी। और ये वाले जो डॉग फ्लावर है ये मैंने जो लास्ट ईयर सीड बचा रखे थे उसी में से लगाए हैं। ये सीड से मैंने इस साल ग्रो किए, तो इनकी ग्रोथ जो है हेल्दी हेल्दी है। देखिए ये अभी छोटा है, ये ग्रो नहीं कर पाया, तो ये इस तरह से है। और यहाँ पे है साल्विया, और ये प्लांट मेरा ये भी पूरी तरह से ख़राब हो गया था, मैंने इसे अब ऊपर ऊपर से थोड़ा सा प्रून कर दिया है कि हो सकता है ये फिर से ग्रोथ कर जाए। यहाँ पे पिटूनिया भी मेरा थोड़ा ख़राब हो गया था तो मैंने इसे रिपोर्ट किया है। और काफ़ी प्लांट्स मेरे जो है वो सही से पानी ना मिलने की वजह से, ठंड की वजह से, कोहरे की वजह से ख़राब हो चुके हैं। ये भी मेरा पॉट गिरा पड़ा था, पूरी तरह से मंकियों ने डैमेज किया था। और ये नस्टर्शियम के मैंने सीड से लगाए थे प्लांट, उनमें अभी फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं हुई है। यहाँ पे कलांचू है, ये वाला ऑरेंज कलर का कलांचू मैंने इसी साल ख़रीदा था, लेकिन ये बिल्कुल भी अच्छी ग्रोथ नहीं कर रहा है। तो मैंने अभी तो इसमें वुड ऐश डाल दी है और मैं देखूँगी अगर ये अच्छी ग्रोथ नहीं किया तो मैं इसे फिर थोड़ा रिपोर्ट कर दूँगी। ये जो जरबेरा के प्लांट है, इनको भी मैंने आज ही फिर से फर्टिलाइज़र दे के और रेडी किया है। यहाँ पे मेरा वर्बीना है जो कि इसकी भी पत्तियाँ सूख गई थी और अभी फिर से ग्रीन हो गई हैं। यहाँ पे कुछ मेरे जो है ऑर्नामेंटल प्लांट्स है और ये देखिए, ये मदर ऑफ़ मिलियंस कहिए या मदर ऑफ़ थाउजेंड, इसमें फ्लावर बंच देखिए कितना खूबसूरत आता है। इसके जो फ्लावर है वो छोटी छोटी सी यूँ लगती हैं जैसे घंटियाँ लगी हुई हों, बेल लगी हुई हों। काफ़ी दिन तक चलते हैं उसके फ्लावर। ये देसी पिटूनिया। और यहाँ पे देख रहे हैं जितने भी हैं ये समर के प्लांट हैं, इनको ये जो गुड़हल के देसी वैरायटी है इनको अभी मुझे रेडी करना है। और ये जैसे कलांचू हो गया, पर्सलेन हो गया, सॉरी कलांचू नहीं, मॉस रोज़ हो गया, पर्सलेन हो गया, इनको भी मुझे रेडी करना है। यहाँ पे मैंने ड्रम स्टिक के प्लांट लगाए थे सीड से, तो उनमें अभी फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। ये कनेर है और यहाँ बोगनवेलिया, बोगनवेलिया के भी फ्लावर अब स्पेंड होने को आए हैं और दोबारा से मैंने इनकी प्रूनिंग करनी है ताकि ये समर में भी अच्छी फ्लावरिंग कर पाए। और यहाँ पे ये पालक है और इसमें से अभी मैं पालक हार्वेस्ट कर लूँगी क्योंकि इसके साथ साथ थोड़ी सी पत्ता गोभी भी लगी हुई है, कुछ बीट रूट भी लगी हुई है। तो पालक को निकाल लूँगी मैं और यहाँ पे पालक के सीड भी बन रहे हैं, तो इन सीड को फ़िलहाल तो मैं बनने दे रही हूँ। और ये जो है पत्थर चट्टा के फ्लावर है और पत्थर चट्टा में इस तरह से मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा है। ये कुछ ऐसे लग रहा है जैसे आ, पता नहीं फ्रूट बनेगा, लेकिन मैंने मुझे कोई आइडिया है नहीं, देखते जो भी हुआ। पोटैटो के प्लांट कितने ख़राब हो गए थे, ये भी थोड़े ठीक हो गए। यहाँ पे टमाटर का एक प्लांट डैमेज हो गया है, लेकिन अभी उसमें ग्रोथ हो रही है, मैंने छोड़ रखा है। यहाँ पे कुछ मैंने सीड लगाए थे विंटर के, तो ये हॉली हॉक्स है और भी है, तो इनको मैं निकाल ही नहीं पाई हूँ अभी। और यहाँ पे वेजिटेबल गार्डन का अगर मैं दिखाऊँ तो बहुत बुरा हाल है। देखिए यहाँ मुझे काफ़ी सारा काम अभी मुझे यहाँ करना है। और कल ही मैंने जो कैबेज है उनमें थोड़ी सी कैबेज नहीं सॉरी कॉलीफ्लावर्स है जो गोभी है उनमें मैंने मिट्टी चढ़ाने का काम किया। यहाँ पे देखिए ये मेरे डहलिया के भी सैपलिंग्स रेडी है, बट मैंने लगा नहीं पाई। और मिर्च का प्लांट भी पूरी तरह से ड्राई हो चुका था। अभी मैंने इनको रेगुलर पानी दिया है कुछ दिनों से तो सारे मेरे पौधे जो है थोड़े थोड़े ठीक हो गए हैं कुछ और कुछ तो ख़राब हो ही चुके थे। ये तेज पत्ता पे इस तरह से अब फ्लावर बन रहे हैं या सीड बन रहे हैं पता नहीं। और मैंने फ़र्स्ट टाइम ही लगाया है तो मुझे आइडिया नहीं है कि अभी क्या होगा उसका। यहाँ पे एक ये बैंगन का प्लांट है। सैपलिंग्स लगाई हुई थी मैंने बैंगन की तो कुछ ख़राब हो गई हैं, कुछ बच गए हैं। मटर के जितने भी प्लांट थे सारे ड्राई हो गए हैं और गोभी इस तरह से लंबी लंबी हो रही है और पतली सी। तो कुछ इस तरह से था आ, मेरे गार्डन का अपडेट। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब।